हलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई यूटूब चैनल अनसखान टॉक्स दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे वेफ सिलिंग के बारे में यानि जिसको हम वेफ सिलिंग भी बोलते हैं वेफ बेल्ट भी बोलते हैं यह नॉर्मल भाषा में पट्टा भी बोलते हैं दोस्तों यह जो हमारी vähän selling है यह खास तवर से हमारे वेट को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में काम आती है तो दोस्तों यह कैसी होती है इस जो हमारी web homeland होती है वो hydra में और हमारी tower crane में सामान को hold करने के लिए काम आती है कोई भी weight अगर आपको hold करना है तो उसके web belt में पहले उसको hold करेंगे उसके बाद hydra से या tower crane से उसको उठाएंगे और एक जगा से दूसरी जगा उसको pull करके ले जाएंगे तो दोस्तों ये web belt क्या होती है इसका inspection क्या होती है किस load के लिए कौन सी web belt हमें use करना चाहिए web selling use करते हैं तो उसके क्या परिणाम हमें जो है वह भुखतना पढ़ेंगे और कप कहां पर किस तरह से इसको use करना चाहिए इसका inspection कैसे होता है और ये खराब कव होती है वो सारी चीजें हम आपको इस video में बनाएंगे तो दोस्तों आप इस video में last तक जरूर बने रहिएगा हम आपको particular weight के according पर्टिकुलर web belt के बारे में बताएंगे और इसको ये भी बताएंगे कि इस web belt को कैसे पहँचाने कि किस load के लिए ये बनी हुई है तो दोस्तों शुरू करने से पहले मैं आपसे यही एक बार request करूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल अनस कांटास को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले प्लीज हमारे चैनल अनस कांटास को सब्सक्राइब कर ले और साथी साथ बेल आइकन का भी बटन दबा दे जिससे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले प कि हमारे पास अभी जो विल्ट है यह वाइलेट कलर की है तो वाइलेट कलर की जो विल्ट है इससे हम एक टन लोड उठाते हैं और जो इसकी यानि जो चोड़ाई होती है वो पच्छिस से तीस से और पचास हमें तक होती है और इसका जो हमारा लोड उठाने की कैपिसिटी हो वो एक टन होती है और दोस्तों जहां पर आप यह देख रहा हैं यह तीर जो दर्शार आया है एक काली पट्टी वेब बेल्ट के बीच में पड़ी होती है इसको बोलते हैं स्ट्रीप यानि एक बिलेक लाइन अगर पड़ी होई है तो यानि एक टन लोड हम इससे उठा सकते हैं दोस्तों उसके बात हम बात करेंगे ग्रीन वेब बेल्ट के बारे में ग्रीन वेब बेल्ट यानि ग्रीन सिलिंग जो है इसमें दो टन का लोड हम उठा सकते हैं और इसमें नंबर ओफ स्ट्रीप जो होती है यानि बलेक धागे की जो पट्टियां होती है इसमें दो हो और इसकी जो चोडाई होती है वो 56-60 mm के बीच होती है इसका जो लोडिंग कैपसिटी है यानि लोड कैपसिटी कितनी उठा सकता है यह दो टन तक उठा सकता है उसके बारे में हम बात करेंगे यलो के बारे में यलो में आप देख रहे हैं कि यह तीन टन की कैपसिटी तक का आसानी से उठा सकता है और इसकी जो number of strip होती है इसमें वो 3 होती है और जो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसकी जो चोड़ाई होती है वो 75 से लेके 90 mm तक होती है उसके बाद हम बात करेंगे ग्रे के बारे में ग्रे बेब वेल्ड जो है वो 4 टनलोड उठाने के लिए डिजाइन की आती है और इसकी जो चोड़ाई होती है वो 100 से 120 mm तक होती है और इसमें number of strip जो होती है वो 4 होते हैं उसके बारे में बात करेंगे रेड बेब वेल्ड के बारे में इसको डिजाइन किया जाता है पांच टनलोड उठाने के लिए जर्नली हम साइट पर या कंसेक्शन इंडस्ट्री में या दूसरी भी इंडस्ट्री में ये रेड वाली ही यूज करते हैं और इसकी जो विद होती है यानि चोड़ाई होती है वो 125 से 150 फमिम तक होती है और इसकी जो वेट लिफ्टिंग वेट लोड लिफ्टिंग कैवसिटी होती है वो पांच टन तक होती है और इसके अंदर जो इस्ट्रीप होती है जैसे कि आप देख रहे हैं उसके बाद हम बात करेंगे ब्राउन के बारे में brown web weld जो है वो 6 ton load उठाने के लिए बनाई जाती है और इसकी जो width होती है वो 1500 से 180 mm के बीच होती है और इसकी load capacity जो होती है वो 6 ton तक ये भार आसानी से उठा सकता है और इसमें जो strips होती है वो 6 होती है उसके बाद हम बात करेंगे blue के बारे में दोस्तों जो blue web weld होती है ये 8 ton तक capacity उठा सकती है और इसकी जो चोड़ाई होती है वो 200 से लेके 240 mm तक होती है और इसमें number of strips जो होती है वो 8 होती है आप देख रहे हैं स्क्रीन पर जो हमारा arrow है वो आपको strip की तरफ दिखा रहा है और इसमें strip जो है वो 8 होती है उसके बाद हम बात करेंगे orange के बारे में orange web build जो है वो multiple load capacity के लिए आती है और इसको multiple जगा जगा पर use किया जाता है तो आप sequence बाइद देखिए यहाँ पर जो इसकी weight loading capacity होती है वो 10 ton से होती है और 20 ton तक जाती है अब इसको कौन से पहचाने की कौन सी orange build जो है वो किस load को उठाने के लिए capable है अब अगर इसके अंदर strip देखेंगे गिनेंगे तो 10 strip जो है वो 10 ton load उठाने के लिए होती है 12 strip बाली जो है वो 12 ton load उठाने के लिए होती है और जो ऐसे ही sequence wise जो है 15 वाली 15 ton 16 strip बाली 16 ton और 18 strip बाली 18 ton और 20 strip बाली 20 ton load capacity उठाने के सक्षम होती है तो दोस्तों orange वाली जो है वो multiple load उठाने के लिए design किया जाता है लेकिन आप इसको पहचाने के कैसे जो आप तीर देख रहे हैं यह strip यानि काले धागे इसके अंदर जो पड़े हुए होते हैं उससे आप इससे आसानी से पहचान सकते हैं तो दोस्तों number of strip देखकर आप जो है वो वेब सिलिंग जो है वो पहचान सकते हैं कि किस load को उठाने के लिए orange वाली जो है वो सक्षम है और दोस्तों जो सारी जो वेब सिलिंग है औरेंज वाली इनकी चोड़ाई जो होती है वो 300 mm तक होती है तो दोस्तों यहाँ पर हम आपको स्क्रीन पे एक लिस्ट भी बना के शो कर रहे हैं जिसमें आप इसका स्क्रीन शॉट ले सकते हैं और अपने पास इसको रख सकते हैं क्योंकि आपके लिए यह जो है वो है कितनी चोड़ी होती है और नंबर ओफिस्ट कितने होते हैं और किस लोट को उठाने के लिए यह डिजाइन की जाती है इसमें यानि कितना लोट उठा सकते हैं उसके बारे उसके बाद हम दोस्तों बात करेंगे inspection के बारे में यानि और थोड़ी से general instruction के बारे में कि इसको कैसे यूज़ करना चाहिए और इसके बीच क्या क्या साबधानिया होती है तो दोस्तों आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यह 4-5 इंसक्षन दिये हुए आपको जितना भी लोड उठाना है उस हिसाब से आप वह वह का यूज़ करें ठीक है ऐसा नहीं है कि आप यूज़ यूज़ कर रहे है तो वह तूट जाएगी इससे आपको साइट पर दुर्गट नहीं हो सकती है उसके बाद इसमें लिखा हुआ है चेक अनि डैमेज इन दा बेल्ट सच आज वियर अंटेर यानि बेफ सिलिंग जो है इसको इस्तमाल करने से पहले आप देख लें कि इसमें कोई कटा फटा तो नहीं है या कहीं से धागा तो नहीं निकला है जनली ये नाइलोन की बनी हुई होती है तो धागा बगर तो नहीं निकला है उसके बाद आप ये भी देख लें कि कहीं से कोई खिची हुई तो नहीं है या इसमें कहीं पानी या तेल तो नहीं लगा हुआ है भीगी बेल्ट यूज करना भी जो है वो एक दुरघटना का संकेत देती है क्योंकि अगर आप भीगी बेल्ट यूज करेंगे तो उसमें जैसे ही लोड करी करेंगे वो लोड जो है वो फिसलने लगता है उसके बाद जो है जो लोड जो हमारा है वो बेब बेल्ट के बिलको सेंटर में रहना चाहिए ताकि वो लोड जो है वो आसानी से उठा सके उसके बाद जो है हमारा शार्प एजेस जो है उनको अवाइड करना चाहिए यानि शार्प एजेस जो नोकीले चीजे होती है उसमें अगर आप बेड़ बांदेंगे तो बेड़ जो है वो फट जाएगी लोड आपका नीचे गिर जाएगा जिससे दुरगटना हो सकती है उसके बाद जो हमारा मैट्रियल का पोजीशन है जो भी आप मैट्रियल उठा रहे हैं से भले ही चाहिए कुछ भी हो वो बिल्कुल दुरगटना हो सकती है तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और हमारे चैनल को बिना सब्सक्र कर लें मिलता हूं बहुत ही जल्द एक नए वीडियो के साथ तक तक के लिए दोस्तों जय हिन जय भारत इस्टे सेफ एंड इस्टे हल्दी